नमस्कार दोस्तों, आज का जो डिस्कशन होने वाला है वो है वैक्सीन के ऊपर और कौन सी वैक्सीन बेहतर है, क्या कोवैक्सीन ज़्यादा बेहतर है या फिर कोविशील्ड ज़्यादा बेहतर है, उसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि आखिर क्या होती है वैक्सीन। तो वैक्सीन एक प्रकार का एक ऐसा सिंपल इफेक्टिव वे होता है जो कि आपको प्रोटेक्ट करता है अगेंस्ट स्पेसिफिक डिसीज़। मीन्स किसी भी प्रकार की हार्मफुल डिसीज़ अगर हो जाती है तो उससे वैक्सीन हमको बचाने में मदद करती है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है वैक्सीन के अंदर कि वो आपकी बॉडी में जब इंट्रोड्यूस की जाती है तो उसके इंट्रोडक्शन के कारण इम्यून सिस्टम जो होता है वो एक्टिव हो जाता है और वो एंटीबॉडीज़ बनाता है, जिससे एक सर्टेन डिसीज़ से लड़ने में मदद मिलती है। आगे हम डिस्कस करें कि जो वैक्सीन्स होती हैं उनको कैटेगराइज किया गया है कि कैसे वो वर्क करती हैं। उनके हिसाब से जैसे पहली जो वैक्सीन है इसके अंदर वो है इनएक्टिवेटेड वैक्सीन। इनएक्टिवेटेड वैक्सीन का एग्जांपल होता है जैसे उसमें कोवैक्सीन होता है। इसके अलावा mRNA vaccine, mRNA vaccine के अंदर फाइज़र है, मॉडर्ना है, तो ये नामक वैक्सीन होती है। उसके अलावा अगर हम देखें तो viral vector vaccine, viral vector vaccine के अंदर कोविशील्ड और स्पुतनिक वी हमको देखने को मिलता है। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है इसके अंदर कि हर एक इंडिविजुअल को वैक्सीन लगवाना इंपॉर्टेंट है, और चाहे उनको डायबिटीज़ हो या हाई ब्लड प्रेशर हो या अस्थमा की समस्या हो, और उन लोगों को और भी ज़्यादा ज़रूरत है जिनकी इम्यूनिटी लो होती है और या जिनके अंदर पहले से कोविड के सिम्टम्स थे या उनको पहले से ही कोविड हो चुका है या फर्स्ट टाइम में, तो उनको भी वैक्सीन लगवाना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं उसके। इसके आगे अगर हम डिस्कशन करें कोवैक्सीन के ऊपर कि क्या कोवैक्सीन होता है। सिंपल भाषा में कोवैक्सीन जो होता है ये इंट्रामस्कुलरली लगाया जाता है और इसे दो से आठ डिग्री के टेम्परेचर में स्टोर किया जाता है। यह भारत बायोटेक और उसके अलावा जो आईसीएमआर है और national institute of virology Poona ने मिलकर बनाया है इसे। अब हम जानते हैं कि कैसे कोवैक्सीन वर्क करती है। तो ये इस पर्टिकुलर वैक्सीन का जो प्रोसेस होता है उसमें वायरस को इनएक्टिवेट किया जाता है, किल्ड या मरे हुए कोरोना वायरस का इस्तेमाल किया जाता है और उसके अंदर टेक्नोलॉजी की मदद से कुछ ऐसे स्पेसिफिक प्रोटीन लगा दिए जाते हैं कि जब इसे बॉडी में इंट्रोड्यूस किया जाता है तो ये कुछ स्पेसिफिक ये आपके इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट कर देता है और एक्टिवेशन के बाद में ये कुछ एंटीबॉडीज़ बनाता है कि तब आने वाले समय में अगर लाइव कोरोना वायरस कॉन्टैक्ट में आता है अगर उस इंडिविजुअल के जिनको वैक्सीन लगा दी गई है, तो वो पर्टिकुलर कोरोना वायरस उनके अंदर डिसीज़ कॉज ना करने में सक्षम नहीं रहेगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हो जाता है, इसीलिए वैक्सीन काफ़ी कारगर है। और कोवैक्सीन और भी ज़्यादा खास इसलिए है क्योंकि ये कोविड नाइन्टीन के यूके वेरिएंट से भी काफ़ी अच्छा होता है। इसे चार से छः हफ्तों के बीच में जो पहला और दूसरा जो डोज होता है उसके अंतराल में दिया जाता है। अब आगे हम डिस्कस करते हैं कि कोविशील्ड के बारे में। सो कोविशील्ड भी इंट्रामस्कुलरली दी जाती है, इसे भी दो से आठ डिग्री के टेम्परेचर में स्टोर कर सकते हैं और इसे सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और उसके अलावा यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड और एस्ट्राजेनेका ने मिलके बनाया है। और इसके अंदर ख़ास बात यह है, अगर हम इसके मोड ऑफ वर्क के बारे में डिस्कस करें कि ये जो वायरस होता है चिंपांजी के अंदर एडिनो वायरस, उसे वीक करके ये बॉडी में इंट्रोड्यूस किया जाता है और ये जैसे बॉडी में इंट्रोड्यूस किया जाता है वो वीकेंड होता है बिल्कुल, और वो आपके इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट कर देता है। इम्यून सिस्टम के एक्टिवेशन के बाद में आपकी बॉडीज़ कुछ स्पेसिफिक एंटीबॉडीज़ बनाती हैं, तो भी ये खतरा काफ़ी कम हो जाता है उस वायरस की बीमारी होने के। तो ये आपको समझना पड़ेगा। और कोविशील्ड जो ये वैक्सीन है, ये वैक्सीन को चार से छः हफ्तों के लगभग लगभग में या छः से आठ के हफ्तों में, क्योंकि कोवैक्सीन को चार से छः हफ्तों में दिया जाता है और इसे छः से आठ हफ्तों का गैप होता है सिर्फ दोनों वैक्सीनों के अंदर। और कोवैक्सीन के अंदर तो आपने डिस्कशन हमने देखा ही था कि उसके अंदर चार से छः हफ्ते थे और इसके अंदर छः से आठ हफ्ते होते हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट डिफरेंस होता है। और जो कोवैक्सीन होती है वो म्यूटेंट के अगेंस्ट भी काफ़ी अच्छा काम करता है, इसलिए कोवैक्सीन हल्की सी स्लाइटली बेटर मान सकते हैं आप उसे। लेकिन कोई भी वैक्सीन जो आपके नियर बाय अवेलेबल हो, आपको हमेशा ही वैक्सीन लगवाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में इसकी जो कीमत होती है प्राइवेट हॉस्पिटल्स में वो लगभग ढाई सौ रुपये में आपको अवेलेबल होती है और गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ये फ्री में अवेलेबल है। अब हम जानते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट साइड इफ़ेक्ट्स देखने को हमको मिल सकते हैं। तो साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें, वैसे तो बहुत ही लोकल साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, जैसे कि पेन है, रेडनेस है, स्वेलिंग है या स्टिफ आर्म है या नोजिया है, वॉमिटिंग है या फीवर देखने को मिल सकता है। ये कुछ बिल्कुल मिनिमल साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। अब आगे हम डिस्कस करें कि क्या किन पर्टिकुलर पेशेंट्स को वैक्सीन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी नहीं बोला है लगवाने को। तो जैसे कि प्रेग्नेंट वुमेन है या लैक्टिंग मदर है, तो उन लोगों को अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो गाइडलाइंस है उनके हिसाब से अभी वैक्सीन नहीं लगवानी है। और आगे हम डिस्कस करें कि जैसे अगर किसी प्रिकॉशंस अगर अगर हम डिस्कशन करें तो जैसे किसी इंडिविजुअल को पहले से ही अगर किसी भी प्रकार का एलर्जिक रिएक्शन है या वो पहला डोज लगवा के आता है वैक्सीन का और उसको बॉडी में कोई रिएक्शन, और इसीलिए अगर आपको कोई भी प्रकार का साइड इफ़ेक्ट महसूस हो तो आपको नियर बाय जो डॉक्टर हैं उन उनसे हमेशा कंसल्ट करना चाहिए। इसके अलावा अगर कुछ पेशेंट जो लंबे समय से हाइड्रोक्लोरोक्विन ले रहे होते हैं, जो मेडिसिन होती है, तो उस पर्टिकुलर मेडिसिन के भी जब भी आप वैक्सीन लगवाने जाएं तो उसका भी ध्यान रखा जाए और डॉक्टर की सलाह से ही आप कोई भी काम करें। इसके अलावा अगर थ्रोम्बोसाइटोपेनिया की कंडीशन होती है, मीन्स किसी पेशेंट के अंदर अगर प्लेटलेट्स काउंट कम हो जाता है तो भी ये स्पेसिफिकली आपको ध्यान रखना चाहिए।